हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Jyotish Gyan में। पिछली वीडियो में हमने राहु केतु के ट्रांजिट को लेकर बात की थी, जिसमें हमने इन दोनों ग्रहों की जनरल इन्फॉर्मेशन देते हुए एस्ट्रोलॉजिकल इंपॉर्टेंस, इनके कारकत्व और विशेषताओं को बताया था कि आखिर ये दोनों ग्रह क्यों और किस तरह ज्योतिष शास्त्र में एक अहम भूमिका अदा करते हुए किसी व्यक्ति के जीवन पर अपना प्रभाव डालते हैं। सो, इसी सीरीज को जारी रखते हुए आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि राहु केतु कुंडली में कब अच्छे और बुरे हो सकते हैं। ये दोनों ग्रह अपने कारकत्व से, अपनी प्लेसमेंट से कुंडली में अपना फल कैसे देते हैं और गोचर में रहते हुए आपकी कुंडली में किसी भाव से जुड़े फल राहु और केतु कैसे देते हैं। इन सब पॉइंट्स की डिस्कस हम आज की वीडियो में करने वाले हैं। सो, इस वीडियो को शुरू करने से पहले जो भी व्यूअर्स चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करने के साथ बेल आइकन को क्लिक ज़रूर कर दीजिए ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ज्योतिष शास्त्र और जन्म कुंडली से जुड़ी बेसिक जानकारी के लिए आप हमारी पिछली वीडियोस को देख सकते हैं और कुंडली विश्लेषण के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट कॉल पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। राहु केतु के कारकत्व और ज्योतिष शास्त्र में इंपॉर्टेंस को लेकर बहुत सी चीज़ें हम अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। अब बात आती है कि राहु केतु जन्म कुंडली में अपना अच्छा बुरा फल कैसे देते हैं। गोचर की बात हो या कुंडली में इन दोनों की प्लेसमेंट की बात हो, इन दोनों ग्रहों के रिजल्ट कैसे मिलेंगे। राहु केतु कभी अस्त नहीं होते हैं, ये हमेशा राशि में वक्री चाल चलते हुए एक राशि में 18 महीने तक रहते हैं और शुक्र और शनि के बाद इन दोनों ग्रहों की महादशा किसी व्यक्ति की लाइफ को एक लंबे समय तक प्रभावित करती है। राहु केतु की महादशा 18 साल की होती है, जिसमें ज़्यादातर व्यक्ति को उतार चढ़ाव, अप्स एंड डाउन्स ही देखने को मिलते हैं। कुंडली में ये दोनों ग्रह एक दूसरे से सातवें भाव में रोटेट करते हैं, यानी 180 डिग्री पर रोटेट करते हुए दोनों ग्रह कुंडली में एक दूसरे के ऑपोजिट भाव में प्लेस्ड होते हैं। राहु केतु को किसी हाउस या राशि की लॉर्डशिप नहीं मिली हुई है। छाया ग्रह होने से दोनों ग्रह जिस भाव में, जिस राशि, नक्षत्र में होते हैं, जिस ग्रह के साथ ये युति बनाते हैं, उससे जुड़े प्रभाव देते हैं। पर ज्योतिष में इनकी उच्च और नीच राशि जरूर बताई गई है, जिसमें राहु की उच्च राशि मिथुन और केतु की उच्च राशि धनु है। कहीं-कहीं राहु की उच्च राशि वृष और केतु की उच्च राशि वृश्चिक भी मानी गई है। इन दोनों राशियों में ये एट प्रेजेंट ट्रांजिट भी कर रहे हैं। नीच राशि की बात करें तो ये दोनों ग्रह एक दूसरे की उच्च राशि में ही नीच के हो जाते हैं, यानी राहु धनु में और केतु मिथुन में नीच के हो जाते हैं। कुछ विद्वान मानते हैं कि राहु वृश्चिक और केतु वृष राशि में नीच के फल देते हैं।
सो राहु केतु की उच्च नीच राशि को लेकर विद्वानों में मतभेद बना हुआ है। ठीक ऐसी ही कंट्रोवर्सी राहु केतु की दृष्टियों को लेकर भी है। पाराशरी सिस्टम में राहु केतु की दृष्टि नहीं मानी गई, पर बाकी सब क्लासिक्स की बात करें तो सब ग्रहों की तरह राहु और केतु की दृष्टि और उसके इम्पैक्ट को एक्सेप्ट किया गया है। राहु केतु दोनों की पांचवीं, सातवीं और नौवीं दृष्टि बताई गई है, जिसे कुंडली पर प्रैक्टिकली अप्लाई करते हुए हमने काफ़ी हद तक इसे सही भी साबित हुआ है। अकेला राहु कुंडली में शनि का प्रभाव और अकेला केतु मंगल का प्रभाव देता है। राहु को शनिवत तो मंगल को कुजवत कहा गया है। आप समझते हैं कि कुंडली में ये कब शुभ और अशुभ हो सकते हैं और गोचर में रहते हुए कुंडली में किसी भाव से जुड़े फल ये अपने कैसे देते हैं। शेडो प्लेनेट राहु केतु का अपना कोई वजूद नहीं है। जैसे शेडो किसी ऑब्जेक्ट और पर्सन का सहारा लेकर उसकी छवि में अपना रिफ्लेक्शन दिखाती है, ठीक वैसे ही राहु केतु कुंडली में जिस भाव में, जिस राशि में, जिस भी नक्षत्र में होते हैं, जिन ग्रहों के साथ रिलेशन बनाते हैं वैसा ही उनके गुणों को ग्रहण करते हुए अपना परिणाम देते हैं। सूर्य से लेकर शनि तक सभी ग्रहों के साथ राहु केतु का संबंध हो जाए तो कोई ना कोई अशुभ योग या दोष कुंडली में जरूर बनता है। इसका कारण ये है कि दोनों ग्रह क्रूशियल टेंडेंसी के राक्षस प्रवृत्ति के पाप ग्रह हैं। इनका काम किसी ग्रह में दोष उत्पन्न करके उस ग्रह से जुड़े फल में विघ्न बाधाएं देना है। अगर यह दोषयुक्त होकर अशुभ योगों में होते हैं तो अशुभ फल कारक, और यदि शुभ होकर शुभ योगों में होते हैं तो शुभ फल कारक होते हैं। नॉर्मली कुंडली में केंद्र और त्रिकोण स्थान यानी पहला, चौथा, पांचवा, सातवां, नौवां और दसवां भाव, इनके स्वामी के राहु केतु के साथ संबंध हो जाए तो शुभ फल देता है। राहु केंद्र और त्रिकोण के स्वामी के साथ संबंध बना के शुभ फलदायी होते हैं। लेकिन छः, आठ और बारह त्रिक भाव के स्वामी ग्रह से राहु केतु का रिलेशन हो जाए और वो भी केंद्र या त्रिकोण स्थान में हो जाए तो बहुत अशुभ फल मिलता है, क्योंकि छः, आठ और बारह के स्वामी ग्रह का केंद्र या त्रिकोण भाव में बैठना शुभ नहीं होता, ये परेशानियां देता है। और जब राहु केतु इन भाव स्वामी के साथ इन शुभ भावों में हो जाएं तो इनके अशुभ फल देने की ताकत बढ़ा देती है। तीन, छः, ग्यारह भाव में राहु विशेष शुभ फल देता है। इन भावों में ये मिथुन, कन्या, मकर, कुंभ, मीन राशि का हो या वर्गोत्तम हो तो विशेष शुभ फल देता है। तो राहु केतु शुभ और अनुकूल ग्रह के साथ शुभ और अशुभ और प्रतिकूल ग्रह के साथ अशुभ फल देते हैं। योग कारक ग्रह के साथ योग कारक ग्रह की तरह और मारक ग्रह के साथ मारक के समान फल देते हैं। यानी कुंडली में इनकी अच्छी और बुरी स्थिति के हिसाब से अच्छे और बुरे परिणाम, अप्स एंड डाउन्स इनकी दशा महादशाओं में मिलते हैं। अब बात आती है कि राहु केतु के साथ एक से ज़्यादा ग्रह बैठे हों या दृष्टि संबंध बना रहे हों तो किस तरह के परिणाम मिलेंगे।
ऐसी कंडीशन में फलादेश बहुत सटीकता से होता है जब राहु के साथ चार या पांच ग्रह एक साथ बैठे हों, क्योंकि राहु के साथ जब एक से ज़्यादा ग्रह बैठे होंगे तो राहु एक समय में एक साथ उन सभी ग्रहों के फल देगा जिनके साथ वो प्लेस्ड है। इन दोनों ग्रहों की अपनी कोई राशि और निश्चित भाव नहीं होने से वहाँ यह देखा जाएगा कि राहु के साथ बैठे ग्रह किन किन भावों के स्वामी हैं और राहु के साथ बैठे ग्रहों में कौन कौन ग्रह डिग्री वाइज राहु केतु के क्लोज कंजंक्शन में है। जैसे सभी ग्रह राजयोग धनयोग देने वाले हों तो राहु बहुत बढ़िया फल देगा। जो ग्रह डिग्री वाइज राहु के क्लोज कंजंक्शन में हुए तो उन्हीं ग्रहों से ज़्यादा प्रभावित होकर जिस भाव में ये बैठा है वहाँ के फल विशेष रूप से देगा। जिन भी ग्रहों के साथ ये होगा उन सभी ग्रहों को साथ लेकर एक साथ एक ही समय में फल देगा। राहु के साथ बैठे ग्रह अशुभ है और वो डिग्री वाइज क्लोज कंजंक्शन में है तभी राहु अशुभ फल को बढ़ा देगा। फॉर एग्जाम्पल, मेष लग्न में राहु पांचवें भाव में नौ नवम भाव के स्वामी गुरु और सप्तमेश और धनेश यानी सेवन्थ और सेकंड लॉर्ड शुक्र और चतुर्थ भाव के स्वामी चंद्रमा और लग्नेश मंगल, चार ग्रहों के साथ है। तो समझ लीजिए यहाँ जबरदस्त राजयोग और ऊंचाइयों देने वाला रा, राजयोग बन गया, क्योंकि ये सभी ग्रह आपस में संबंध बनाकर विशेष धनयोग और राजयोग बना रहे हैं। राहु यहाँ फिफ्थ हाउस में प्लेस्ड होकर फिफ्थ हाउस के फलों को प्रभावित करेगा। फिर इन पांच ग्रहों में से जो ग्रह डिग्री वाइज राहु के नज़दीक होगा उन ग्रहों के फल को प्रभावित करेगा। राहु के साथ चार या पांच ग्रह प्लेस्ड हैं तो उनमें दो ग्रह शुभ हुए और दो अशुभ हुए तो ये दोनों तरह के शुभ अशुभ फल देगा। लेकिन शुभ फल ज़्यादा देगा या अशुभ, ये उन ग्रहों की डिग्री को देखकर जाना जाएगा। यदि शुभ फल देने वाले ग्रहों से राहु की डिग्री वाइज क्लोज कंजंक्शन हुई तो राहु शुभ फल देगा और अशुभ फल देने वाले ग्रहों से डिग्री वाइज क्लोज कंजंक्शन में राहु हुआ तो अशुभ प्रभाव को बढ़ा देगा। और अगर दोनों ही तरहों की ग्रहों की डिग्री नज़दीक है तब ये दोनों तरह के फल एक साथ देगा। इस तरह राहु जब तीन या चार ग्रहों के साथ बैठा होता है तब इन सभी ग्रहों को प्रभावित करके एक साथ एक समय में कुंडली में अपना फल देता है। सो, इन सब पॉइंट्स को समझते हुए आप इन दोनों ग्रहों का गोचर फल भी समझ सकते हैं। एट प्रेजेंट वृष और वृश्चिक में राहु केतु का गोचर फल शुभ और अशुभ है। इसके लिए इसे जानने के लिए दोनों ग्रहों के किसी भाव में प्लेसमेंट और इनकी गोचर राशि वृष और वृश्चिक के स्वामी शुक्र और मंगल को भी देखा जाएगा। जैसे मान लीजिए आपकी मेष लग्न की कुंडली है, सो मेष लग्न में राहु का गोचर सेकंड हाउस और केतु का एट्थ हाउस में हो रहा है। अब अगर मेष लग्न की कुंडली में राहु केतु राजयोग कारक हैं, धन कारक स्थिति में हैं, तो समझ लीजिए राहु का दूसरे भाव में और केतु का गोचर आठवें भाव में रहते हुए धन वृद्धि करने वाला होगा। यहाँ से राहु की पांचवी दृष्टि छठे भाव रोग कर शत्रु भाव पर पड़ने से कर्ज रोग से मुक्ति मिलेगी, शत्रु पर भी जीत हासिल होगी। दूसरे भाव से गोचर करते हुए राहु की नौवीं दृष्टि दसवें भाव पर होगी, जो कर्म भाव है, प्रोफेशन का भाव है, तो यहाँ राहु अच्छा होकर व्यापार नौकरी में चेंज देगा और बढ़ा, बढ़ावा दे सकता है नौकरी में। अब यही राहु कुंडली में छः आठ बारह के स्वामी के साथ हो या किसी तरह का दोष बना रहा हो तो राहु गोचर में मेष लग्न की कुंडली में दूसरे भाव को पीड़ित कर देगा और आर्थिक रूप से तंगी देगा, दिक्कत देगा और नुकसान भी दे सकता है। साथ ही यहाँ से अपनी दृष्टियों से बाकी भाव को भी कमजोर करके बुरे फल देगा। सिक्स्थ हाउस को और नेगेटिव करता हुआ रोग, कर्ज, दुश्मन को और बढ़ा देगा। साथ ही सातवीं दृष्टि से आठवें घर को एक्टिवेट करके परेशानियों को बढ़ा देगा। अपनी नौवीं दृष्टि से प्रोफेशन और करियर में डाउनफॉल ला सकता है। तो ये तो बात हुई मेष लग्न में। अब अगर मान लीजिए आपकी सिंह लग्न की कुंडली है तो इसमें राहु केतु अठारह महीने तक दसवें भाव कर्म भाव में और चौथे भाव वृश्चिक राशि में गोचर कर रहे हैं। यानी सिंह लग्न में राहु केतु का पूरा प्रभाव दसवें भाव, चौथे भाव दोनों भाव पर रहेगा और वृष में गोचर करता हुआ सिंह लग्न में राहु अपनी पांचवीं, सातवीं और नौवीं दृष्टि धन भाव, सुख भाव और रोग भाव पर देगा। केतु की पांचवीं, सातवीं, नौवीं दृष्टि एट, टेंथ और ट्वेल्थ हाउस पर पड़ेगी। अब कुंडली में ये दोनों ग्रह वेल प्लेस्ड हुए तो गोचर में सिंह लग्न वालों को जॉब, कैरियर और व्यापार में भी अच्छा चेंज ला देगा, फाइनेंशियल स्टेटस अच्छा करेगा, प्रॉपर्टी और सुख सुविधाएं भी दे सकता है। अगर बुरा हुआ तो ये सब छीन भी सकता है। यानी किसी पर्टिकुलर लगन में राहु केतु का गोचर किसी भाव से शुभ फल प्राप्त करवाएगा या इनमें दिक्कत देगा, ये सब कुंडली में राहु केतु की स्थिति पर निर्भर करेगा। गोचर फल को कंसीडर करते समय उस राशि के स्वामी ग्रह की पोजीशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है जिसमें कोई ग्रह गोचर में आया होता है। जैसे राहु केतु वृष और वृश्चिक में है तो इन दोनों राशियों के स्वामी शुक्र और mangal हैं, तो इन इनको भी गोचर फल समझने में कंसीडर किया जाएगा। जैसे तुला लग्न में लग्नेश शुक्र और सप्तम और धन भाव के स्वामी जो है वो mangal है, वो राजयोग बनाकर बैठे हों और राहु केतु भी इस लग्न में शुभ स्थिति में है, किसी राजयोग में है, तब यह राहु का शुक्र के घर वृष राशि में और केतु का mangal के घर वृश्चिक राशि में गोचर बहुत ज़्यादा लाभकारी परिणाम देगा। अब ये क्या परिणाम देगा, इन चीज़ों से जुड़े परिणाम किस तरह के होंगे, इसके लिए देखा जाएगा कि राहु केतु तुला लग्न में किस भाव में बैठे हैं, किन ग्रहों के साथ संबंध में है, स्ट्रांग है या वीक है, किन की दृष्टि इन पर पड़ रही है। इस तरह राहु और केतु किसी व्यक्ति को किस तरह प्रभावित करेंगे ये उस व्यक्ति की कुंडली पर निर्भर करता है। कुंडली में जिस स्थान पर ये दोनों ग्रह बैठे होंगे, जिन भी ग्रहों की दृष्टि इन दोनों पर पड़ रही होगी, उसी के अकॉर्डिंग व्यक्ति के भाग्य पर प्रभाव पड़ेगा। अगर राहु और केतु आपकी कुंडली में सही जगह पर बैठे हों तो उस भाव के प्रभाव को बढ़ा देंगे, अच्छे प्रभाव को बढ़ा देंगे। लेकिन यदि दोनों गलत प्लेस्ड हों तो व्यक्ति को जीवन में सचेत रहना आवश्यक है। किसी भी वेल और इल प्लेस्ड ग्रह का प्रभाव उसकी दशा महादशा में खास तौर से मिलता है। राहु केतु की महादशाओं में जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होता है, बहुत बहुत बड़े बड़े बदलाव आते हैं।
अब ये बदलाव नेगेटिव होंगे या पॉजिटिव, ये पूरी तरह से गोचर और कुंडली में राहु केतु की प्लेसमेंट देखकर ही पता चलता है। सो, किसी कुंडली में राजयोग होते हैं तो बहुत से अशुभ योग भी आपको मिल जाते हैं, जैसे कोई पितृदोष, kaalsarpdosh, grahan dosh, chandal dosh और पिछले जन्म के कर्मों का लेखा जोखा बता देता है। पर एक्चुअल में ये दोष कुंडली में राहु और केतु की वजह से पैदा होते हैं। कुंडली में किसी ग्रह के साथ ये दोनों ग्रह कौन से अशुभ योग बनाते हुए क्या-क्या परिणाम दे सकते हैं, इन सब की डिस्कस हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। सो आई होप आपको आज की ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। ज्योतिष को लेकर आपका कोई भी सवाल है, सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। डेली एस्ट्रोलॉजिकल अपडेट्स और रेमेडीज़ के लिए आप हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं। And for horoscope analysis and call consultation you can connect on website. Video conference के थ्रू वास्तु कंसल्टेशन और कुंडली विश्लेषण के लिए मेल आईडी पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये सारे लिंक्स आपको चैनल की कम्युनिटी वॉल और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो, मिलते हैं एक नए टॉपिक, एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद।